हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको blouse design बनाना बताऊँगी। तो ये हमारा पेपर पेस्टिंग अस्तर और ब्लाउज का कपड़ा है। तो मैं आपको सबसे पहले इसका नाप दिखाती हूँ। तो ब्लाउज का लेंथ है चौदह इंच, ब्लाउज की साइज़ है छत्तीस और इसका जो शोल्डर है वो है छः इंच का और इसका जो आर्म होल है वो भी है छः इंच का और इसकी गले की गहराई साढ़े तीन इंच है और इसका जो पीछे वाला गला है वो है ग्यारह इंच का। तो अब अपने मेज़रमेंट के हिसाब से अपने पीछे वाले पार्ट की cutting कर लीजिएगा। तो अब हम इसमें अपने गले के लिए मार्किंग करेंगे। तो सबसे पहले आपको गले में साढ़े तीन इंच पे मार्किंग करना है और यहाँ पे मार्किंग करने के बाद इस तरह से हम बोट नेक शेप दे देंगे। तो ये जो हमारा blouse design है ये बैक ओपन है। तो कुछ इस तरह से हमने अपने गले का शेप दे दिया है और इधर से भी हम कमर वाले साइड से भी एक सीधी मार्किंग कर देंगे। अब इसके ऊपर हम पेपर पेस्टिंग रखेंगे और पूरा नहीं रखेंगे, आधा खोल के इसके ऊपर रखेंगे। और जो निशान हमने अस्तर वाले कपड़े पे बनाया है सेम हम अपने अस्तर पेपर पेस्टिंग पर भी उसको हम बना लेंगे। तो देखिए ये हमने पेपर पेस्टिंग पर भी अपना गले के लिए मार्किंग कर लिया। अब हम इसकी cutting करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे एक पिन लगा ले रही हूँ ताकि ये हमारा बराबर cutting हो। तो इस तरह से बिल्कुल शेप में आपको cutting करना है। जिस शेप में आपने मार्किंग किया है बिल्कुल उसी शेप में आपको cutting कर लेना है। तो ये हमने cutting कर लिया है। तो अब दो इंच, डेढ़ से दो इंच एक्स्ट्रा आपको बाहर के साइड पेपर पेस्टिंग छोड़ते हुए cutting कर लेना है। तो ये हमने पूरे गले के लिए cutting कर दिया। अब इसको मैंने अस्तर वाले कपड़े पे पेस्ट करके रख दिया है और नीचे हमारा ब्लाउज का कपड़ा है और इसको मैंने पिन कर लिया है। तो देखिए जिस शेप में हमने पेपर पेस्टिंग का cutting किया है बिल्कुल आपको उसी शेप में बिल्कुल बारीक आराम से सिलाई लगाना है। और इस तरह से आपको यहाँ पे ध्यान देना है, आपको सिलाई को दूसरी तरफ घुमा लेना है। फिर दूसरे साइड से भी हम सिलना स्टार्ट करेंगे। तो मैं जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि ये हमारा बैक ओपन है, तो मैं आपको आगे दिखाती हूँ कि किस तरह का ये हमारा डिज़ाइन बन के रेडी होगा। तो ये हमने सिलाई लगा दिया है। अब जो हमने पिन लगाया था उसको अब हम हटा लेंगे और इसमें जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसकी अब हम cutting कर लेंगे। तो सिलाई के बाहर आधा इंच कपड़ा छोड़ के बाकी जो कपड़ा है इसकी हम cutting कर देंगे। तो ये हमने बाकी के कपड़े की cutting कर दिया है। अब किनारे किनारे पे कट्स लगा देंगे ताकि जब हम इसको सीधा करेंगे तो ये हमारा बिल्कुल फिनिशिंग के साथ सीधा हो जाएगा। तो ये हमने किनारे किनारे पे कट्स लगा दिया। अब नीचे के साइड जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी हम cutting कर देंगे। तो ये हमारा कट्स लग गया। अब हम इसको पलट लेंगे। तो इस तरह से इसमें जो दो नोक है पहले आपको हाथ से निकालना है, बाद में जो हमारा कैंची है उसी के नोक के हेल्प से निकालेंगे आराम आराम से। तो आपको बिल्कुल आराम आराम से आगे के साइड सरकाना है। तो देखिए इस तरह से आपका नोक निकल जाएगा। फिर नीचे वाले को भी हम इसी तरह से निकाल लेंगे। तो एक पार्ट का मैंने आपको दिखा दिया, दूसरे पार्ट का आपको बिल्कुल ऐसे ही निकाल लेना है। तो अब इसके ऊपर हम, हम फिनिशिंग वाला सिलाई डालेंगे।
तो देखिए आपको बिल्कुल आराम से बिल्कुल किनारे किनारे पे फिनिशिंग वाला सिलाई डालना है। फिनिशिंग वाला सिलाई डालना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि हमारा जो पेपर पेस्टिंग ब्लाउज का कपड़ा और अस्तर है एक साथ अच्छे से फिक्स हो जाता है। और जो भी हमने इसमें गले का शेप दिया है बिल्कुल वो फिनिशिंग के साथ दिखता है। तो बिल्कुल आराम आराम से आपको फिनिशिंग वाला सिलाई इसके ऊपर लगा लेना है। और ये हमारा blouse design बहुत ही ट्रेंडी और खूबसूरत है, तो आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो अब हम दूसरे वाले पार्ट पर भी इसी तरह से फिनिशिंग वाला सिलाई लगा लेंगे। तो ये मैंने दोनों पार्ट पे फिनिशिंग वाला सिलाई लगा दिया है। अब नीचे के साइड हम इसमें डोरी लगाएंगे। तो देखिए जो नीचे का जो हमारा नोक निकला है उसी में हम डोरी लगाएंगे। यहाँ आप चाहें तो हुक भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे डोरी लगा रही हूँ। तो इस तरह से आपको मशीन से डोरी को अटैच कर लेना है, दो चार टाँके लगा के। तो ये एक साइड मैंने डोरी को अटैच कर दिया, अब दूसरे साइड भी आपको इसी तरह से डोरी को अटैच कर लेना है। तो देखिए ये मैंने दोनों साइड डोरी को अटैच कर लिया है। तो जो एक्स्ट्रा धागा होगा है इसकी हम cutting कर लेंगे। तो ये दोनों साइड मैंने डोरी लगा दिया। अब ऊपर के साइड यहाँ पे एक हम पक्की सिलाई लगा के इसको फिक्स कर लेंगे और यहाँ पे हम बटन लगा लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे हुक वगैरह भी लगा सकते हैं या बटन। मैं बाद में यहाँ पे बटन लगा रही हूँ, अभी मैं आपको फिक्स करके दिखा रही हूँ क्योंकि ये हमारा बैक ओपन ब्लाउज है। या फिर वहाँ भी आप ऊपर के साइड भी डोरी लगा सकते हैं। अगर आप ऊपर डोरी लगाएंगे तो यह डिज़ाइन और भी खूबसूरत लगेगा, ऊपर नीचे डोरी वाला। तो ये हमारा blouse design रेडी है। तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा कैसा लगा। And thank you so much friends for watching my videos.